डॉक्टर रामचंद्र साहब, मैं शुरू आपसे इसलिए कर रहा हूँ, ये एक ऐसा कष्ट है जो हर भारतीय को कष्ट है आज। कोई भी जो देश में अगर अपने को भारतीय कहता है उसके लिए मणिपुर जल रहा है और मणिपुर में हम लोग अभी तक मरहम लगाने का काम नहीं कर रहे हैं। आप बहुत ब्रीफली समस्या क्या है और is there a solution? Doctor Ramanand.
Thank you Anil ji और सभी को, सभी पैनल को भी मैं नमस्कार। बेसिकली uh, मैं शॉर्ट में uh, मेरी बात जो है मैं रखना चाहता हूँ। ब्रीफली जो ये शुरुआत इशू जो है वो शुरुआत हुआ है मैतेई की <clears throat> डिमांड ऑफ एसटी और मैतेई ने क्यों डिमांड किया है उसके कारण जो भी मैतेई कम्युनिटी जो है वो भी सेम हिल ट्राइब के अंदर आता है और ये ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इसको अलग अलग प्लेन और हिल की इसमें डिवाइड किया था और सब्सिक्वेंटली जब इंडिया के साथ मर्ज हुआ 1949 में तो उसके बाद फिर इंडिया गवर्नमेंट भी उसी ट्रेडिशन को फॉलो किया है। वो इसका हिस्ट्री है बहुत, इसमें <clears throat> बहुत समय लगेगा उसको सारे एक्सप्लेन करने में, बट मोटा मोटा मैं बता रहा हूँ। उसके बाद जो 2013 में ये शुरू किया है डिमांड, उसके बाद 2023 को ये हाई कोर्ट ने एक जजमेंट और ये रिकमेंडेशन दिया था कि जो भी इनकी डिमांड को आप देखिए गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट को, और उसको जो है रिकमेंडेशन आप कीजिए। ये सिंपल सा मतलब रिकमेंडेशन था हाई कोर्ट का और हाई कोर्ट का ये मानना है कि इसमें कुछ जस्टिफिकेशन है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंदर, जो भी रूल परमिसेबल है उसके आधार पे उसको किया जाए। अब उसके बाद ये जो मतलब मैं शॉर्ट कर रहा हूँ, एक ट्राइबल हमारे all all Manipur tribal community ने एक 2023 मई थर्ड को जो है रैली हुआ और उस रैली में पार्टिकुलरली जो रैली होता है वो पीसफुल रैली होता है। जितने भी हमने भी रैली देखा है सब पीसफुल जनरली हुआ और उसमें एक जो भी बंदूक पकड़ के लोग इन्वॉल्व थे और उसके बाद अचानक जो है कांगबोई करके जो कोंगबोई करके जो जगह है ना उसमें चुराचांदपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर, वहां पे कुछ घर जलाए गए। मैं किसने शुरू किया है, मैं कौन किया है, मैं उसमें नहीं जाना चाह रहा हूं क्योंकि वो कम्युनल हो जाएंगे, मैं उसमें नहीं जा रहा हूं। और वहां से सारे जगह फैल चुका है उस एरिया में। फिर धीरे धीरे ये फैला और मोरे जो आपने नाम लिया बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट तेंगनौपाल के अंदर आता है। उस डिस्ट्रिक्ट में जो है एकदम बॉर्डर है, उसमें भी मिक्स कम्युनिटी रहता है। वहाँ पे भी जो है बहुत सारे पंद्रह घर इनिशियली जलाए गए हैं और साथ साथ रात में इम्फाल में भी घर जलाए गए हैं। तो ये टोटल मिला के अटैक और उसका डिफेंड कहो या री अटैक कहो या जो भी उसका रिटरेशन कहो, ये दोनों कम्युनिटी के बीच में शुरुआत हुआ। अब इश्यूज एसटी डिमांड से लेके अब कहाँ पहुँच गए, आप यहाँ पे कम्युनल राइट हो गया, अब नाउ इंटरनेशनल बॉर्डर की इशू तक आ गया, क्योंकि अभी जो इनमाइग्रेशन की इश्यूज मणिपुर में ऑलरेडी चल रहा था, क्योंकि मणिपुर में जो बॉर्डर स्टेट जो आपने बॉर्डर कंट्री आपने बताया जो म्यांमार हैं, ये बॉर्डर आपका लगभग पोरस बॉर्डर है, उसमें पूरा खुला एरिया है, कम से कम 1600 किलोमीटर से ज्यादा बॉर्डर है ईस्ट साइड में, और उससे जो है जो इमिग्रेंट्स आ रहा है उस इश्यूज का बहुत बड़ा प्रॉब्लम्स हो रहा था और उस इशू को भी इसमें जो है शामिल हो गया। अब ये जो टोटल मिला के आप देखें कम्युनल इथनिक कंफ्लिक्ट जो है वो धीरे धीरे बढ़ के जो है अब इंटरनेशनल इशू की लेवल तक आ गया है। अब जो प्रॉब्लम्स जो है इतना ज्यादा बढ़ गया है, अभी भी कोने कोने में घर जल रहा है। अब देखो ये भी बात एक मैं कहना जरूरी है, जहाँ पे भी जल रहा है वो बॉर्डर एरिया है और कहीं जगह आपका जो कुकी कम्युनिटीज और ट्राइबल कम्युनिटी जो मैती कम्युनिटी रहता है उसके मिक्स जगह है, वहाँ पे ज्यादातर जो है एससी और एसटी मिक्स है और कुछ ओबीसी ग्रुप्स मिक्स हैं, जो माइनॉरिटी ग्रुप्स भी है जो आपस में मार रहे हैं, ये भी आप देखिएगा। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है मैं जो हाईलाइट करना चाह रहा हूँ। आप बोलिए कांगपोकपी जगह पे बोलिए, आप इधर जो सेकमाई जगह पे बोलिए, बिष्णुपुर और इसमें सुगनू कक्चिंग डिस्ट्रिक्ट एरिया में बोलिए, सब एस सी एस टी की ज्यादा प्रीडोमिनेंट है। वहीं पे मैक्सिमम ये जो कंसंट्रेटेड है जो घर जलाने का किलिंग जितने भी हो रहा है, और ये मैं ये कह रहा हूँ दोनों तरफ से हो रहा है, क्लेम दोनों तरफ कर रहा है कि मैती कम्युनिटी भी कह रहे हैं कि भाई इन्होंने मारा है, और जो कुकी कम्युनिटी भी कह रहा है कि इन्होंने मारा है। और बहुत हैरानी वाली बात यह है, वहाँ पे एकदम सोफिस्टिकेट वेपन्स यूज किया जा रहा है, मतलब आप स्नाइपर यूज किया जा रहा है, एम सिक्सटीन यूज किया जा रहा है, और इस चीज को बड़ा सीरियसली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लेना चाहिए, स्टेट गवर्नमेंट लेना चाहिए। वहाँ पे कम से कम चार, चालीस हजार आर्मी पर्सनल हैं और उस चीज को भी ध्यान में रखना चाहिए। ये नॉट ओनली कम्युनल राइट और ये कहें कि दो एथनिक ग्रुप ही नहीं है, और भी बॉर्डर एरिया की प्रॉब्लम्स हैं, उसको ध्यान में रखते हुए चीजें करना चाहिए, वो चीजें कर नहीं रहा है।
दूसरी बात, चिंत, चिंता बहुत ज्यादा बढ़ गया है क्योंकि वहां पे रैपिड एक्शन फोर्स जो सिटी में पेट्रोलिंग कर रहा है, वो लोग भी वहां पे घर जलाने में इन्वॉल्व हो रहा है और कई जगह पे पत्थर मारी हो रहा है। ये सिक्योरिटी फोर्स ये बचाने आया है या किसी को जो है इंस्टिगेट करने आया है, ये समझ में नहीं आ रहा है। दूसरा एक रिपोर्ट और भी है, असम राइफल जो है वो कुछ कम्युनिटी घर जलाते हैं तो देखते रहते हैं और दूसरा कम्युनिटी आके डिफेंड करता है तो कहता है कि आप मत आ सकता, नहीं आ सकता है, उसके ऊपर फायरिंग होता है। तो इसी तरह आप ओवरऑल देखें तो ये आज की डेट में बहुत बड़ा चिंता प्लस जो बहुत बड़ा जो क्राइसिस हो रहा है और उसमें स्टेट गवर्नमेंट बिल्कुल कुछ काम कर नहीं पा रहा है, सेंट्रल गवर्नमेंट चुपचाप बैठे हुए हैं। सिर्फ चालीस हजार बटालियन, चालीस हजार जो आर्मी वहां पे बैठा के आप सेंटर से देखना या स्टेट गवर्नमेंट वहां पे अपना जो सेक्रेटरीट, जो स्टेट गवर्नमेंट का सेक्रेटरी से प्रेस रिलीज करना, ये काफी नहीं होता है। आपको फौज से भेजना पड़ेगा, आपको जहां जहां इफेक्टेड है, जहां पे नहीं भी इफेक्टेड है बट प्रोबेबल जगह है जहां आपको दोनों ग्रुप्स साथ रह रहा है, दोनों ग्रुप के बीच में ये इशू हो सकता है, वहां पे आर्मी पहले से ही प्रिकॉशनरी लेके बैठाना चाहिए, तभी ये मामला निकलेगा। दूसरा, <clears throat> साथ साथ एक जो आपने पीस कमेटी बना रखा है वो क्या कर रहा है अभी तक किसी को पता नहीं है। कम से कम ये डायलॉग शुरू करें आप, पॉलिटिकल डायलॉग्स बंद हैं एकदम, वहां कम से कम सात एमपी और टोटल मिला के दस एमपी जो कुकी कम्युनिटी की वो एमपी एमएलए है, सॉरी एमपी कह रहे हैं एमएलए हैं, वो लोग कह रहे हैं कि हम तो अलग ही चाहिए सेपरेशन, और वो कॉन्स्टिट्यूशन में रह के कॉन्स्टिट्यूशन में असेंबली मेंबर है और कैसे कह सकता है कि भाई जो मैं इस अलग एडमिनिस्ट्रेशन चाहिए। भाई आपको कुछ प्रॉब्लम है, आप असेंबली में आइए, असेंबली में बातें रखिए, और वो कह रहा है कि नहीं हम तो अलग रहना चाहते हैं, ये कहाँ का कानून है? और उसमें जो है रूलिंग गवर्नमेंट कोई एक्शन नहीं लेता है उनके ऊपर। और ये कम से कम बुला के आप ये तो बोलो कि आपका जो प्रॉब्लम है असेंबली में आओ, ऑफिस में आओ, हम बात करेंगे, या सेंटर में आओ बात करेंगे। ये थोड़ी होता है कि हम बात नहीं करेंगे जब तक हमारा डिमांड नहीं मिलेगा, ऐसा तो हो नहीं सकता है। ये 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 बहुत बड़ी बात है क्योंकि आप खुद कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर काम कर रहे हो और आप खुद ही जो है इस तरह का अलग स्टैंड ले रहे हो, तो ये एक बड़ा इशू है इस बात को लेके। गवर्नमेंट सिक्योरिटी फोर्स को प्रॉपर तरीके से यूज नहीं कर पा रहे हैं। इसका एक ही सॉल्यूशन है। एक तो आपने सॉल्यूशन की बात भी कहा, इसलिए मैं सॉल्यूशन की तरफ आ रहा हूं।
आ, समस्या तो बहुत है। और ये जो ये जो सॉल्यूशंस कब ला सकता है, एक तो आपकी चालीस हज़ार फोर्स क्या कर रहा है? चालीस हज़ार फोर्स जहाँ जहाँ वनरेबल जगह है जहाँ जहाँ मिक्स पॉपुलेशन कुकी और मैती पॉपुलेटिंग जगह है, वहाँ पे आप तैनात कर दें। सभी, जहाँ पे तैनात करने के बाद आप पॉलिटिकल लीडर्स और जो जो हमारा दोनों तरफ़ का जो कम्युनिटी लीडर्स हैं, उनको बुलाइए, टेबल में लाइए, आप उनको समझाइए कि भाई ये स्टेट हम सब का है, ये स्टेट मैतई का नहीं है, ये स्टेट कुकी का नहीं है, ये स्टेट नागा का नहीं है। आपको मैं इस बात को लेके एक और चीज़ बता रहा हूँ, यहाँ पे मेज, तीन मेजर इतने ग्रुप्स हैं जो नागा, कुकी और मैतई कहते हैं, बट आप उसको ध्यान से देखेंगे तो ये इसमें 35 से ज़्यादा सब इतने ग्रुप्स हैं। कुकी में भी सब डिविजन्स हैं और नगा में भी सब डिविजन्स हैं, मैतई में भी मैतई एक ग्रुप है, बट मैतई में सब कास्ट नहीं होता है, बट लैंग्वेजिकली कुछ कुछ फ़र्क भी है। जैसे मैं इम्फाल सिटी से नहीं हूँ तो मेरी लैंग्वेज थोड़ा सा अलग होता है इम्फाल के एरिया से, बट है मैतई। तो इसी तरह का थोड़ा थोड़ा अलग अलग है सब, तो सब कुछ मिला के 35 से ज्यादा इतनी सब इतने ग्रुप्स हैं। तो सभी आप लीडर्स को बुला के आप एक डायलॉग करें। डायलॉग कब करना है? डायलॉग करना है पहले फोर्स आप जहाँ जहाँ वनरेबल एरिया है वहाँ पे तैनात करने के बाद आप टेबल में लाएँगे और इशू को समझाएँगे। सर इसमें बात एक और चीज है जो हम सबको समझना है, यहाँ पे जो लोग रिलीफ कैंप में है वो सब मैक्सिमम फार्मर्स हैं, मैं कह रहा हूँ 99% फार्मर्स हैं। उनकी बच्चों के एजुकेशन, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बाकी बच्चे का इफेक्ट नहीं है, बाकी बच्चे का भी इफेक्ट है, स्कूलें बंद हैं, कॉलेजें बंद हैं, पूरा बच्चे का लाइफ बर्बाद हो जाएगा, ये भी एक तो अलग एंगल है। दूसरा, जो लोग फार्मर्स हैं, मानसून सीजन आ रहा है, उसमें आप फार्मर्स जो है फार्मिंग नहीं करेगा तो खाएगा कहाँ से? ये लोग कह रहे हैं कि हम जो है आपको रिलीफ कैंप में अनाज देंगे, ये फ्री देंगे, कब तक देंगे आप? जिसका घर जल गया है वो तो पहले घर बनाएँगे, फिर उसके बाद अनाज लाएँगे, फिर वो खाएँगे, और वो कब तक चलेगा? तो इस इसको बहुत जल्दी एड्रेस कर सकता है। पहले सिक्योरिटी फोर्स यूज करें और ये हिंसा को रोकें, उसके बाद जितने भी लीडर्स हैं, कम्युनिटी लीडर्स हैं, इमा जो लेडीज लोग हैं, सबको बुला के इसकी नुकसान सबको पता है। सब जो है डेली वेजर्स लोग हैं, मार्केट में इमा जो लोग हैं ज्यादातर जो है वो रोज जो है सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ रुपया का सामान ला के बेच के ही घर चल, चलता है। सबको समझाने में हो जाएँगे। प्रॉब्लम तो ये है कि गवर्नमेंट चाह ही नहीं रहा है कि इसको सॉल्व हो।
जी जी। आ, मैं मैं डॉक्टर रामानंद एक आपसे और चीज़ मेरे एक दर्शक का one of my audience has a question from you he says कि why 200 churches were burned down ये चर्च जैसा यहाँ पे खबर आ रही है जैसा प्रेस रिपोर्ट कर रहा है। एक्चुअल में क्या उनका कहना है कि चर्च को जलाने से मतलब ये क्यों चर्चेस जलाए गए वहाँ पे मणिपुर में? डॉक्टर रामानंद।
हाँ आनंद जी जब कोई राइट होता है या इथनिक कंफ्लिक्ट होता है तो वो ये नहीं देखता है कि कोई चर्च है या कोई मंदिर है, कोई मस्जिद है। जब मॉब चलता है तो मॉब जो है वो एक इमोशन लेके चलता है, वो एक उसको आगे पीछे कुछ दिखता नहीं है। और इसमें आपने जो सिर्फ़ चर्च की बात की, उसमें मंदिर भी जला है, मंदिर भी तोड़ा गया है, 200 साल पुराने मंदिर भी आप जगह पे तोड़ा गया है। एक मैतेई का बहुत मानते हैं वो मोरे के आसपास की मंदिर तोड़ा गया है, चुचामपुर में मंदिर तोड़ा गया है। तो ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ़ चर्च ही तोड़ा गया है। ये जब क्राइसिस शुरू हुआ उसके बाद जब मॉब जहां जहां इनकी प्रीडोमिनेंट है वहां पे ये दोनों तरफ़ जो जहां पे रास्ते में इन लोग को आया उसमें हुआ है। ये अनफॉर्चुनेट पॉइंट वो है कंडीशंस हैं। मैं उसको सपोर्ट नहीं करता हूँ, आइदर मंदिर को तोड़ने वाला हो या चर्च को तोड़ने वाला हो। बट ये दोनों तरफ़ जब कॉन्फ्लिक्ट होता है, आपने देखा कि 2000 की राइट, 2002 की राइट गुजरात में हुआ है, वहाँ पे भी वही कंडीशंस हैं। तो जब कॉन्फ्लिक्ट होता है तो एनीथिंग कैन हैपन. तो इसी तरह जो है चर्च हो या मंदिर हो, ये दोनों है। और दूसरा एक जो अभिषेक जी ने जो बोला है, इसमें मैं ये बात को बोलना नहीं चाहता था, क्योंकि बहुत सारे जो हमारी जो लोग हैं एथनिक क्लींसिंग, जेनोसाइड वगैरह जो है, जब 1993 में नगा कुकी की लड़ाई हुआ, वो भी जमीन की बेसिस में ही हुआ है। इनकी जमीन जो है, क्योंकि दोनों जो कुकी और नगा, कुकी और नगा जो है वो हिल एरिया में ज्यादातर इनका इनहेबिटेड है और प्रीडोमिनेंट इनहेबिटेड है, वहां पे भी जमीन की इशू को लेके ही लड़ाई हुआ। और 1993 में ये लड़ाई जो हुआ उसमें लोग ने रिपोर्ट ये कहा गया कि ये कंफ्लिक्ट है कुकी और नगा की, और यहाँ पे बोला जा रहा है एथनिक क्लींसिंग और जेनोसाइड। ये टर्म यूज करके क्या होता है, लोग ज्यादा इसमें जो इमोशन में आके फिर ये ज्यादा क्राइम कर लेते हैं। इसलिए मैं इस टर्म को ये नहीं है कि आपने यूज़ किया, ये काफ़ी हमारी अदर चैनल में लोग ने यूज़ किया है, न्यूज़पेपर में यूज़ किया है। ये बेसिकली टर्म जो है बड़ा एग्रेसिव टर्म है और ये प्रोवोकेटिंग टर्म है। इससे जो है लोग को, क्योंकि इसका मतलब ये ऐसा नहीं है कि इम्फाल में कुकी नहीं है, अभी चेकोन एरिया जो इम्फाल ईस्ट की एरिया है वहाँ पे अभी भी कुकी लहर रह, रह रहा है। अब दो दिन तीन दिन पहले आपने एक न्यूज़ सुना होगा, एक घर बाद में जलाए गए हैं, वो एक रिपोर्टेडली जो न्यूज़ में आया था कि कुकी का घर कुकी ने कुछ जलाया था और बाद में जो है ब्लेम किया है मैतेई का। तो इस तरह का है। आप कल की बात मैं करूँ, कल जो है लेमखोंग एरिया है जहाँ आपका मैक्सिमम बटालियंस हैं वहाँ पे आर्मी का, आसाम राइफल्स का बहुत सारे ट्रेनिंग वहाँ होते हैं और पूरा नॉर्थ ईस्ट की जो मणिपुर की एरिया की आप देखें तो मैक्सिमम आर्मी कंटोनमेंट वहाँ पे रहता है, लेमुखोंग एरिया जो इम्फाल ईस्ट के अंदर आता है। वहाँ पे आ, एक पाँच घर जलाए गए हैं, उसमें एक नगा के भी घर जले हैं, दोनों साथ मतलब साथ में ही थे। तो पाँच जो है, छह छह चार घर जो है वो मैतेई के थे, एक घर नगा के हैं और ये पाँचों घर जला दिए गए। आप बोला है कि मैतेई का ही है, ये रिपोर्टिंग में अभी मैं, मैं अपनी रिपोर्ट बता रहा हूँ क्योंकि मेरी सिस्टर का घर की ऑपोजिट है, मेरी सिस्टर जो है वहीं रहते हैं और अभी वैसे वो तो रिलीफ कैंप में रहते हैं। तो इस तरह का चीजें वहाँ पे चल रहा है और आर्मी वाले वहाँ पे मतलब उसकी घर के बगल में ही है, आर्मी की जो ऑफिस के ही बगल में है और वहाँ जलाया जाता है, वहाँ पे कोई रोक टोक है ही नहीं। तो इसी तरह जो है ये ये ओवरऑल जो है लग रहा है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया सीरियस नहीं है इसमें। एक तो अमित शाह जी आए हैं और उसके बाद जो है दो दिन तीन दिन रह के चले गए हैं, कुछ अपने बात किए हैं, उसके बाद दोबारा इसका वो नहीं है। एक तो स्टेट गवर्नमेंट कुछ कहता है और ये कहता है इंटेलिजेंस फेलियर है, कहता है कि भाई जो है कुकी नगा की मैतेई कुकी की वो लड़ाई है, फिर कहता है कि नहीं ये तो दूसरे कम्युनिटी के साथ लड़ाई है। एक तो उनको पता ही नहीं है कि हो क्या रहा है। दूसरा जो है आर्मी चीफ आता है और वहाँ पे जाता है, कहता है कि नहीं यहाँ पे कोई इंटरनेशनल प्रॉब्लम है नहीं। अरे आप जो बॉर्डर स्टेट है मणिपुर में, आपकी पूरा जो बॉर्डर एरिया है पोरस है, इमाइग्रेंट की इशू ये नहीं कि दो दिन पहले आया है, ये सालों साल इमाइग्रेंट इशू जो है आपकी नॉलेज में है, फिर भी आप कहते हैं कि कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो वहाँ पे एम नाइन एम सिक्सटीन कहाँ से आ गई? आपका जो ए के फोर्टी सेवन और ये जो आपका स्नाइपर कहाँ से आ गए? आप क्वेश्चन कर नहीं सकते क्या? तो ये चीजें जो है आपने शू कम्युनिटी, आप मैं शू कम्युनिटी इसलिए बोल रहा हूँ, कुकी का जो सस्पेंशन ऑपरेशन में जो कम से कम सत्रह अठारह ऑर्गेनाइजेशन है, उनकी अटेंडेंस आप देखिए, सो ओनली 58% अटेंडेंस है, कहता है पूरा अटेंडेंस है।
अरे 58 परसेंट अटेंडेंस है तो आपको पूछना चाहिए 58 अटेंडेंस क्यों है? दूसरा, उनकी वहाँ से वेपन्स मिसिंग है। आप क्यों नहीं क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि आपकी यहाँ से वेपन मिसिंग है? दूसरा सेम वे आप मणिपुर की जो पुलिस वाले हैं, उससे आप पूछिए, आपकी जो वेपन्स कहाँ है? आप वेपन्स आप लाइए, नहीं तो पेनलाइज कीजिए इनको। भाई जहाँ जहाँ से जो है आप गायब हुआ है, जो भी हुआ है, आप पेनलाइज कीजिए। तो आप दोनों तरफ़ से आप एक्शन लेंगे, तभी तो लोग बंदूक नहीं उठा के ले जाएँगे। आप वहाँ पे क्या हो रहा है, वहाँ पे जो विलेजर्स हैं, वो आ, क्या करेंगे जब गोली खाने से खा के मरने से बेटर है कि भाई हम भी अपना जो है वेपन यूज़ करें, लाइसेंस वेपन, या इधर उधर से जो है वेपन यूज़ करके डिफेंड कर रहा है। और वो कह रहे हैं कि भाई हम वैसे ही मरना है जो तो हम मार के मरे, ये भी है इशू। सिमिलरली ये कुकी में भी हो रहा है, कुकी कम्युनिटी में भी। और बीच में जो है आप शू कम्युनिटी और शू कुकी कम्युनिटी जो है वहाँ पे वेपन जो है इतने सोफिस्टिकेटेड वेपन आ रहे हैं, उसमें क्वेश्चन नहीं पूछ रहे हैं। तो ये मैटर जो है ये इतना मतलब ये इथनिक कॉन्फ्लिक्ट सिर्फ़ कह कह के अंदर जो भी आप जो चला रहा है अपना पॉलिटिक्स जो भी जैसे भी है वो ठीक नहीं है। और प्राइम मिनिस्टर कम से कम 45 दिन से ज़्यादा हो गया है, ये जो इश्यूज़ हैं 45 दिन से ज़्यादा हो गया, फिर भी आप एक शब्द नहीं बोल रहे हैं। और बाकी वहाँ पे मैं तो ये क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि चालीस हज़ार आर्मी वाले कर क्या रहा है? हाँ, शुरू का पाँच छह दिन क्या हुआ, सेग्रीगेट हुआ है। आप लोगों को जो है कुछ कुछ जगह से लाए गए हैं कि जैसे आपका चुराचांदपुर से इम्फाल लाए गए हैं, चुचाम बिष्णुपुर से आप बिष्णुपुर सेंटर में लाए गए हैं, रिलीफ कैंप में लाए गए हैं, और इम्फाल से कुछ कांगपोकपी ले गया, चुराचांदपुर ले गया। वहाँ जहाँ क्राइम हो रहा था वहाँ आप सेग्रीगेट किए हैं, वो वहाँ पे आपने आर्मी वाले यूज़ किए हैं, ठीक है। और उसके बाद अभी क्या कर रहा है आपका चालीस हज़ार आर्मी वाले कर क्या रहा है अभी? आप जो है सिर्फ़ देख रहे हैं कि वहाँ पे वार हो रहा है, वहाँ बंदूकें चली हैं, 24 आवर बंदूक फायरिंग हो रहा है, वहाँ पे आपकी आर्मी वाले कहाँ हैं?
जी।
आर्मी वाले पहुँचता है तब लोग भाग जाते हैं, लोग मर जाते हैं। तो ये ये क्या रूल कर, आप आपको स्टेट को रूल करने का तरीका ये है? आपको लॉ एंड ऑर्डर संभालने का ये तरीका ये है? आप एक एमपी का घर जला देते हैं, यहाँ ministry of education, ministry of external affair के घर जल गया है, और मिनिस्टर ने खुद कहा, वो भी उसी पार्टी का है जिस पार्टी का आप ज़िक्र कर रहे हैं, और उनकी घर जला दिए। देखो हर घर वो तो वो तो जलेगा ही जलेगा, क्योंकि पब्लिक जो है पब्लिक खुद का अपना घर जल रहा है तो आपका घर कैसे बचाएँगे? वो यही कहेगा ना, वो तो पब्लिक तो यही कहेगा। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि अभी टोटल वहाँ पे पब्लिक जो है ट्रस्ट बिल्कुल गवर्नमेंट के ऊपर नहीं है, इसलिए बंदूक जो भी मिलता है या पत्थर मिलता है, जो लकड़ी मिलता है, सब ले लेके घूम रहे हैं। अब मैं कह रहा हूं, ये मैती की बात नहीं कर रहा हूं, मैं दोनों तरफ कह रहा हूं, दोनों तरफ कर रहा हूं। तो ये ये कैसे खत्म होगा? ये खत्म होगा सिर्फ आप जो ठीक से आपकी आर्मी वाले यूज करें, आर्मी पर्सनल जो है जहां जहां कंफ्लिक्ट हो सकता है वहां पे डिप्लॉय करें और उसके बाद आप टेबल में लाएं, आप डायलॉग करें और आपकी खुद के जो एमएलए सात एमएलए भागे हुए हैं उनको बुलाएं और जो पॉलिटिकल डेलीगेशन हो, सेंटर में डेलीगेशन हो, स्टेट में डेलीगेशन हो, बातें करें। डायलॉग में जब तक नहीं लाएंगे ये खत्म नहीं हो सकता है। और उसके बाद अभी जो प्रोफेसर रिंकू ने जो बातें की उसमें सच्चाई है कि अभी जो इश्यूज हैं ये लार्जर कॉन्टेक्स्ट में आप देखेंगे, ये पार्टिकुलरली मैं इसलिए नहीं कह रहा हूं कि मैं मैतेई है इसलिए मैं सपोर्ट कर रहा हूं, ये बातें हो रहा है और ये बातें सही हो सकता है क्योंकि अभी जो साइमल्टेनियसली बांग्लादेश में और म्यांमार में क्यों जो है बॉम्ब बॉम्ब अभी फेंका गया है मिजोरम की बॉर्डर पे, आज की रिपोर्ट है, और वहां पे बांग्लादेश में स्ट्राइक हुआ है और ये दोनों एरिया में दोनों एरिया में ये आपका कुकी चिन और जो के लैंड की डिमांड कर रहे हैं।
जी जी।
दूसरा यहाँ पे सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन डिमांड किया हुआ है, फिर भी कुछ कम्युनिटी कहता है कि नहीं जो इमाइग्रेंट आ रहे हैं म्यांमार से वो हमारे ब्रदर एंड सिस्टर है। मैंने खुद इंटरव्यू देखा है बहुत सारे जो चुचानपुर एरिया से आया है। अरे भाई आप कैसे कह सकते हो कि भाई म्यांमार जो आ रहा है उसको ब्रदर एंड सिस्टर है? आप यहाँ पे मैतेई है वो ब्रदर सिस्टर नहीं है, जहां आप सौ साल से दो सौ साल से रह रहे हैं वहां पे ब्रदर सिस्टर नहीं है, म्यांमार से आएंगे उसको ब्रदर सिस्टर बोलते हैं। ये तो भाई मैतेई वालों को भी आप प्रवोक करने वाली बात हो गई। ये कह रहे हैं कि मैतेई को तो हम मारेंगे मगर म्यांमार से आए हैं उनको तो हम ब्रदर सिस्टर बोलेंगे। ये तरीका नहीं है ना। आप उनको लो बनाइए, उनको जैसे ट्रीट करना है रिफ्यूजी की तरह ट्रीट कीजिए, इसको बाहर वापस करना है तो वापस करिए। जिस तरह का आप ओपन दरवाजा बना के आप ओपन वो करके आप वेलकम कर रहे हो वो सही नहीं है, वो आपको और इश्यूज को बढ़ाएगा। यही कहना चाहता हूं सर।